विलाज टैनल फे मुलोगों से इंजर्शन दिलीशन मैक्सिमुम निमम और सक्सेसर और पर डिंजर्शन करना सीखेंगे गुए प्रजिश्च का दिलीशन करने के लिए हमें कुछ केसिस को थैंक पड़ेगा पर एक्जांपल हमारे पास थीन डिफिरट केसे भी सबसक्ते हैं पहला के सिद्धि तो नोड यह में डिलीट करना है उसका कोई चाहिड इसका मतब गोडर को दूसरा केस ही हो सकता है कि जिसके न तो तीनों case के deletions थोड़े थोड़े रिफर करेंगे माले जाए कि आपको ऐसे node को delete करना है इसके 0 child तो ये case 1 हम इसको बाते है तो case 1 में जैसे माले जाए कि हमें इस node को delete करना है वो node है 75 तो अगर हम 75 बले node को delete करेंगे तो इसका कोई child है और इसको हम सिंप्री ऐसे लिट कर सकते हैं लेकिन इसके डिलेशन से यह वाला दिशंप इस वहले note के जो structure है इस वहले note का उसमें चार fields है उन चार fields में left वहले जो field है वो इस note को point कर जाएगा जब नोट delete हो जाएगा उस case में मुझे इस left field को null set कर रहा हो तो यह मुझे ध्यान रखना है कि जब मैं किसी note को delete कर रहा हूं, zero child रहे तो उसके parent note के subsequent field में जिसमें कि जो तो जो भी ये चाइल्ड रहा होगा उसके कॉर्डिंग या पर लुल सेट करना होगा जैसे कि जो 75 है वो अपने फादर का लेप्ट चाहिए तो इसका मताब यह है कि इसके फादर के लेप्ट फील्ड में आप लिलीट कर रहा होते हैं तो उसकेस में 84 जो उसका पैरेट है उस इसको हैंडल करने के लिए मालेपी के मारे पास एक फंक्शन है और उस फंक्शन का नाब है इस लेफ तो इसलेफ फंक्शन हमें यह गाइट करेगा की जिस नोट को हमें ड़िट करना है उसका एक्टर फी है तो अगर हम यह देखने हैं कि हमारा जो नोड है जिसको हम डिली इसी तरह से अगर ऐसा ना हो कि वो लेफ्ट है इसका मतलब है कि वो राइट नोड होगा उसके इसमें पी के फादर को रफर्म करेंगे और फादर के राइट चाहिए को देखने है कि मारीज अगर आपको 75 को डिलीट करना है इसमें 75 वलन नोड है तो यह अपने फादर का लेफ्ट चाहिए इसका मतलब इसलेफ फॉंक्शन इसके लिए टू रिटन करेंगा तो इसलिए पी के फादर को प्रेफर करेंगे तो इस नोड को पहुंचेंगे और इस नोड के लेफ्ट को हम लॉल सेट अगर हम दिलीशन हंडेट का कर रहे होते त मिसटल तो थी यह होता ही का फादर ये होता और इसके राइट पील को लग सेट होते है तो डिलीशन बडाई आसान है जीरो चाहिट आपता है इस चीज का द्यान में आए कि पैरेंड वोग के लेफ्ट यह राइट पील हो आपको एकोलिफली नल सेट करना पड़े है कि 60 सिक्स्टी द्लीट करना है तो गवस्टी का एक जायर। और पी का जो भी चायल आउसको आप और जो पी का पैरेंट है उसको तो इस मन दिजाने बोचब पी नोट डिलीट होगा तो क्यों और सी के बीच का लिक पूट जाए हमें क्या करना है क्यों और सी के हम घुट को स्टैबलिश करें तो हम establish कैसे करेंगे, चुकि P अपने father का right child है, इसलिए Q का right child हम C को बना देंगे, और C क्या father हम बना देंगे Q को, एक बाद फिर से हम repeat करते हैं इसको, बड़ाई simple सा process है, इस note हमें delete करना है, हमने माल लिया है कि वो P node है, P का जो भी child है, चाहिए वो left है या right है को C माल लिया जब P node हमारा delete होगा, तो Q और C के बीच का जो link है वो two child, link को establish करने के लिए हमें यह देखना पड़ेगा, कि P अपने father का right child है कि left child है, अगर P अपने father का right child है, तो हम father का right child बना देंगे C को, similarly C का father हम बना देंगे Q को, पहले C का father P था, लेकि P delete हो रहा है, इसलिए C के father को ह बड़ा ही आसा प्रोसेस है, जिसमें की हमें identify कर लेना है कि किす node को delete करना है, किस node को हमें delete करना है, वो P है उसका एक ही child है, जौ अपने अपने father का left child है, कि right child है ठीडावा अगर पी अपने फादर का लप चाइड है उस केस्समें फादर का लेब चाइड अपनावेगे C को अद disciplined हम फादर का राई चायल बनावें चया हम यह लेफ चयल बनाए फादर का, चाहे राई चाल बनाएं चेको दोनों केस में जो C का फादर वोगा है वो क्यूं बन गाए है तो यह कॉमन स्टेट्मेंट है इन दोनों एफराइस के लिए तो C.father is equals to तो case 2 जो है वो भी बड़ा ही simple सा step है इसरा step समझते है case 3 केसी में हमें ऐसे नोड को डिलीट करता है जिसके दोनों चिल्डर और एक्जामपल यह जो गिबन हमारा ट्री है इसमें माल लिजे कि जिस नोड को हमा डिलीट करता है वो नोड है 48 तो 48 को दोनों चाहिए तो आप क्या करेंगे पहले 48 का सक्सेसर मुझे कहा मिलेगा राइट मि degura में मिलेंगा राइट का मतला 60 इंदे तो हम सबसे पहले क्या करेंगे 60 को डिलीट करेंगे एसे लिंकिंग हो जाएगी तो 60 को कैसे, आपने डिलीड किया, सकैसर को आप डिलीट करें , 60 को आपने Case 2 से डिलीट करें, रिकर्सिवली आप जाल करेंगे, तो Case 2 से 60 का डिलीट की डिलीट करना था, इसलिए 60 को आप 48 की जगह पहुचा देशे इसका मतलब क्या है कि एक्चुली आप 48 को ना डिलीट करके इसके सक्सेसर को डिलीट कर रहे हैं और सक्सेसर के पास जो भी इनफर्मेशन भी वह आपके पहुचा देखते हैं कोछ और केस को देखते हुए या कोई और नोट को डिलीट करते हैं लेट से इस नोट को हमें डिलीट करना है वह यह वाला अगर मुझे इस नोट को डिलीट करना है तो इसके दोनों चलिए तो हमें इसका सक्सेसर फाइं सक्सेसर नोट कौन सा होगा यह वाला क्योंकि right come find करेंगे right जो हमें क्या करना इस नोट को डिलीट करें इस नोट देलीट हम कैसे करेंगे एस वन से और उसके बार इसकी जो भी इंफ़्रमेशन है उसको हम औरिजनली जिसनोड को डिलीट करना था 84 को डिलीट करना है तो मैल एक यह नोट भी है हमने इसका successor find किया successor मुझे right side right coming in 100 is the successors घर अम उजह क्या करना है successor को delete case 1 से इसका deletion हो जाए है जैब यह delete हो जाएगा तो इसकी जो भी information है 100 उसको हम 84 के प्लेस पर या पी नोट के प्लेस पर पहुंचा देए और हम मान लेंगे कि यह वाल हम दिलीट होए अच्वल में यह डों डिलीट होगे वलकि इसका सक्सेसर मौन हमारा एक और एक और एक्जामपल लेते हैं हमारा केंस तरीका वैसा सबसे पहले उसको निकलते हैं दो लाइनन है इससे कि हम इसको रिकॉल कर नहीं क्या हो रहा है So what is happening with the case three we are going to find out the successor of the given node, let's say, जो हमारा node है इसको दिलीट करना है उसका हमें successor find बनी बनी रहे हैं और माल लेते हैं कि successor q है फिर हम क्या करते हैं कि अगर हमने माना है कि इस function का नाम VST डिलीट ही है तो हम q को डिलीट कर जबते हैं या तो q डिलीट होगा case 1 से, या q डिलीट होगा case 2 से दोनों में से किसी भी case में दिलीट करना था मतलब ती नोड उसके डेटा फिल्ट में एक्स को सेट करें तो यह हमारा वड़ी आसान तरिके से दिलीशन के स्टीका होगे अब हम एक छोटा से एक्जामपल लेके के स्ट्री को एक बात पच्छे समझेंगे एंड देन लोग पर जाएंगे और और को करें कि मेरे पास एक ट्री है वाइन इस ट्री आएधन कि पर नौट आपने मेरिए और महा लिजे कि जिस नॉट को आपको डिलीट करना था मीरा लेवालव कि इस को युकि मुझेắt निट करना है तो में इसका क Journey सक्सृसर करना है तो जा element कि इसके दूर चिल्दन और इस नोट का जो भी डेटा एलमेंट है वो मुझे पहुचा देना है पी के प्लेस पे इसका मतलब की 70 को पहुच जाएगा और एक्शुली डिलीशन सक्सेसर का हुआ है ना कि पॉरिजनली इस नोट का हुआ हुम सिमिलेट कर रहे हैं डिलीशन ऑफ तूचाइड वाले नो मुझे इस नोट को डिलीट करेंगे और उसके बाद इसकी जो इंफॉर्मिशन है वह इस नोट की इंफॉर्मिशन वाले इन में से किसी भी केस में हमने अगर डिलीशन किया है तो डिलीशन हमारा से हुआ है कोई केस तू वाले डिलीशन ले थे लिए अधो इसट्री को तोड़ा सा ऑर एक्स्टेंड लेकिते हैं और कि हमान लेते हैं कि हमने 70 के right में नोड इंड गड़े किया है 80 और बुझे जो note delete करना है वो 50 वाला delete करना है कि 50 वाले note का कैसे deletion होगा मुझे right का minimum find करना पड़ेगा मतलब successor find करना पड़ेगा और मुझे successor इसको और बिलीट करेंगे ये केसर से बिलीशन करेंगे क्या होगा हूँ और इसके बार यह जो 70 information में जो मिली है इस उसको मैं स्कुतिया इस नौट का का इंफोर्ट का इंफोर्टियू कि बनाज़े हुए तो जो मैं Case 3 से Deletion कर रहा हूं, तो Recursive 3 वहां पर Case 1 या Case 2 से Deletion कर रहा हूं, तो आइए इसको कोड करके देखते हैं, तो यह मेरा BST Deletion का एक फोटा सा कोड है, इसमें हमने P उस नोट को माना है, जिस नोट को मुझे डिलीट कर रहा है, इसके अलावा मैंने Q, L, R और C मान लिया है, अपने तरब से कुछ पॉइंटर्स, X और Y इंटिजर टाइट के डिटाएटर्स, सबसे पहले मैं Zero Child का डिलीशन मतलब Case 1 का डिलीशन की बात कर रहा हूं, तो अगर P का Left नल है और Right भी नल है, इसका मतलब P है जिरो चाइड वाल नोर है, मैंने क्या किया, P के फादर को Q मान लिया, और अगर ये नोर अपने पैरेंट का Left Child है, तो पैरेंट के Left फील को नल सेट कर दिया, अदरवाइस पैरेंट के Right फील को हमने नल सेट कर दिया, जभी हम कोई डिलीशन करेंगे, तो उस डिलीटेड डेटा एलेमिन को हमे हमें रेटर्न करने की प्रक्टिस है, साथे साथ हमारी ये भी प्रक्टिस होने जीए कि जिस वुद को हम डिलीट कर रहा है, उसकी memory occupied डिते हैं, उसको destroy मैं तो हमने क्या किया, इसके data element को एकसे safe कर्या, free P function से इसके memory को view See the data element है सब्सक्राइब यह तीन लाइने मेरे खाल से तीन जगों पर कॉमन होती चाहिए केस बात करते हैं केस तूटकी अगर पहला वाला केस नहीं है तो केस्टू हो सकता है वंचाइड वाला केस कब होगा जब की का लेफ्ट ना लोगा या राइट ना लोगा तो हमने क्या किया कि या पी के लफ को हमने एल माल लिया और पी के राइट आर माल लिया है की के फाद गॉने की वानत अगर लेफ्ल है उसकेस में सी मसलब चाहिए अगर रइक नल है तो मैंने भी से नोट को इससी अगर वो लेप़ चयाइद नहीं घगा चाहिए हम लेफ़्र wr3 करें या राइट में सेट करें जो चयाइड नोसे फादर को प्रॉट वना पॉन डैक वेड़र ना देखिक था दीजा Спатьुंक कि आप केस्टी रेखते हैं इसमें कि दो चाहिड में मिल रहे हैं या किसी नोड जिसको डिलीट करना है उसके दो चाहिए कि तो इन दौनों में से उपर में से कुई भी कंदीशन नहीं होगी तो जो जो चाहिए जाते हैं Bahasa कमने क्योंत प्रॉपर, इसी अस्के घंठेरी डिलीट करेंगे तो मुझे एक data element के लेंगा data element को हम्में Y में store करा लिए और पी का जो data है वहां पर Y set करा लिए जिस note को मुझे उरिजिनले डिलीट करना था वहां पर data किसका set कर दिया successor note का data set कर लेकिन इससे पहले हमने पी note के data को कहीं save कर लिए क्योंकि हमें हमने रेक्रेक्टेस बनाएक तो औरिजिनली हमें नोट को इसलिए नोट के डेटा को से अर्फाट Warm जासा प्रणता सर थे चुक्षेजन कबिती पॉप्सेसे और तो मि ठीम जोटा स rubbish बनालते हैं और स्च पहसाफ से पिलीशन करते हैं और हम तीनों टेस्ट के स्टी ओगेसेश को चेक करना चाहें के जीरों चाल्ड वाले को भी वन चाल्ड वाले को चाल्ड सबसे पहले मालके कि में अदेधे हैं तैंड जोटी भी मोर ए्युटकर इस गरत है 40 is the left hand, 60 is the left hand, sorry, right hand, 70 is the left hand, 55 left hand, 55 is the left hand. 55 is the left hand, 70 is the right hand, 100 is the right hand, 50 is the left hand, 50 is the left hand. . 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 की सबसे पहले में इसान मुझा। सबसे Mitar College सबिस्पेड़ वाल में 55 टॉट जैब की सब्सक्राइब पाइब 55 डियाइगा तो 60 की माध कब एशुम केर करें नियुक्ष कड़ सब्सक्राइब एक 120 को डिलीट करेंगे और एक 100 को डिलीट करके देखेंगे सबसे पहले हम से यहां पर पुछा जा रहा है कि हाउ मेनी नोट्स दू यू वांट टू इंटर इस्टी में कितने नोट्स है 12345678910 तो मुझे जो डेटा इंजर्ट करना है जो इंजर्ट कराते हैं 150, 40, 60, 55, 70, 120, 110, 150 और 140 जो आपने देखा कि जो इन ओडर ट्रेवर्स अलेको असेंटिक सीक्वेंस में डेटा वैली को प्रिंट कर रहा है इसमें मिनिमम नोट 40 है और मैक्सिमम नोट 40 तो कि स्वाइट आप देख से लिएट करना है कबसे पहले केस कोन वाले को मतलब 55 को डिलीट करते हैं 55 को डिलीट करने के बाद जो डेटा वैलू आ रहा है तान इस 40, 50, 60, 70, 100, 110, 120, 140, 150 इसका मतलब 55 डिलीट हो चुटा है यह पूछ आईगी क्या आपको और डिलीट करना है यस इस डेटा को आपको इलीट करना एं उसको आपको यहां मेंशन करना पड़ेगा को 60 को डिलीट कर देखा hen 40, 50, 70, 100, 110, 120, 140, 150 इसके बाद हमें फिर से डिलीट करना है तो आपको है 100 जो आप 100 को डिलीट कर रहे हैं तो उसके बाद डेटा इटम को बच्ट है 40, 50, 70, 110, 120, 140, 150 तो आप 100 को डिलीट करते हैं इस तरह से आपको डिलीट करके किसी को भी देख सकते हैं मालेजे अगर आप इस बाद पिल से टेस्ट करना चाहें तो एक और नोट को डिलीट कर देते हैं मालेजे को 50, 50 के डिलीशन के बाद देखे, 50 लिमारा बच्टा है 40, 70, 110, 120, 140, 150 इसका मतलर है यह डिलीशन फंक्शन प्रपर सब्सें है तो आपको डिख रहा है तो लेकिन इस पें छोटी सी एरह तो चोटी सी एरह बस इतनी सी है कि मालेजे की मेरे पास किवल एक नोट बचता है और वो मेरा root node होता है और अगर हम उस root node को delete कर देंगे तो उस case में मुझे root node के pointer को तब जाता है तो I hope की इतना काम आपको तुद से कर लेंगे और इस code में अलका सा या slight correction करके confident होई है कि आप primary search tree की coding को बहुत ही आसाली से कर सेगे Thank you so much for watching this meeting